Welcome to education jet. आज 6 जुलाई है। आज हम लोग फिफ्थ और सिक्स दोनों जुलाई के Current Affairs को कवर करेंगे। हम लोग 6 जुलाई तथा फिफ्थ जुलाई के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs को कवर करेंगे तथा उससे रिलेटेड टॉपिक्स को भी कवर करेंगे। पीडीएफ फाइल हमारे Telegram ग्रुप में मिलेगी, जिसे आप लोग ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारी मेहनत आपकी सफलता। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन 1। NHSRCL के एमडी के रूप में कार्यभार किसने संभाला? पहला ऑप्शन है सतीश अग्निहोत्री, सेकंड ऑप्शन है सतीश सागर, थर्ड ऑप्शन है अविनाश मिश्रा, डी ऑप्शन है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर है सतीश अग्निहोत्री। अब हम लोग कुछ फैक्ट देख लेते हैं। सतीश अग्निहोत्री ने national highway speed rail corporation limited के प्रबंधक निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया। उन्होंने रेल विकास निगम लिमिटेड RVNL के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक के रूप में भी काम किया। ठीक है, national highway high speed rail corporation limited को भारत में हाई स्पीड रेल कॉरिडोर के वित्त, निर्माण, रखरखाव और प्रबंधन के उद्देश्य से 12 फरवरी 2016 को कंपनी अधिनियम 2013 के तहत निगमित किया गया था। कंपनी को रेल मंत्रालय और दो राज्य सरकारों, कौन-कौन से, गुजरात सरकार और महाराष्ट्र सरकार के मध्य से केंद्र सरकार द्वारा इक्विटी भागीदारी के साथ संयुक्त क्षेत्र में विशेष प्रयोजन वाहन के रूप में तैयार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई ने किस बैंक पर 25 लाख रुपए जुर्माना लगाया है? 25 लाख रुपीस जो है जुर्माना लगा। फर्स्ट ऑप्शन है सिंडिकेट बैंक, सेकंड है इलाहाबाद बैंक, थर्ड है हमारा पंजाब एंड सिंध बैंक और हमारा लास्ट है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर है पंजाब एंड सिंध बैंक। कुछ हम लोग फैक्ट्स देखते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने साइबर सुरक्षा ढांचे पर निर्देशों के कुछ प्रावधानों का पालन न करने के लिए पंजाब एंड सिंध बैंक पर 25 लैक्स का क्या लगाया, जुर्माना लगाया। कुछ हम लोग महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं आरबीआई से रिलेटेड। तो आरबीआई की जो स्थापना होती 1934 प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई थी। तो इसका कार्य क्या है? अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है। इस बैंक के संस्थापक में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी थे। ठीक है, इस समय इसके गवर्नर कौन है? शशिकांत दास। ठीक है, ये 25वें नंबर के गवर्नर हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, त्रिपुरा के नए लोकायुक्त कौन बने? फर्स्ट ऑप्शन है अमरेंद्र सिंह, सेकंड है के एन भट्टाचार्य, थर्ड है एम स्वामीनाथ और फोर्थ है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर है के एन भट्टाचार्य। कुछ हम लोग फैक्ट देखते हैं। कल्याण नारायण भट्टाचार्य को त्रिपुरा में नया लोकायुक्त नियुक्त किया गया है। उन्हें इस पद पर तीन साल के लिए, ठीक है, नियुक्त किया गया है। त्रिपुरा में लोकायुक्त अधिनियम कौन सा है? 2008 से लागू है और 2012 में पहले लोकायुक्त जो है कि नियुक्त हुई थी। कौन थे वो? प्रदीप कुमार सरकार। तो पहले लोकायुक्त जो बने थे प्रदीप कुमार सरकार और कल्याण नारायण भट्टाचार्य तीसरे नंबर के हैं। ठीक है, कुछ और महत्वपूर्ण देख लेते हैं बिंदु। लोकायुक्त क्या होता है? लोक प्लस आयुक्त, भारत के राज्यों द्वारा गठित भ्रष्टाचार रोधी संस्था है ये। ठीक है, इसका गठन स्कैंडिनेवियन देशों में प्रचलित अम्बुड्समैन की तर्ज पर किया गया है। बिल, ठीक है, विप, विप्लव कुमार देव, राज्यपाल रमेश बैस। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डिजिटल बैंकिंग की सेवाओं को सशक्त बनाने के लिए AWS के साथ किस बैंक ने समझौता किया है? फर्स्ट ऑप्शन है HSBC बैंक, सेकंड है इलाहाबाद बैंक, थर्ड है एक्सिस बैंक और लास्ट ऑप्शन है इसका HDFC बैंक। तो जो इसका राइट आंसर है, इसका जो राइट आंसर होगा वो है एक्सिस बैंक। अब हम लोग इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। एक्सिस बैंक ने देश के तीसरे सबसे बड़े निजी क्षेत्र के बैंक के डिजिटल परिवर्तन कार्यक्रम को सशक्त बनाने के लिए Amazon web service, AWS means Amazon web service के साथ एक बहुवर्षीय, मतलब काफ़ी दिनों के लिए समझौते के हिस्से के रूप में एक्सिस बैंक AWS की मदद से ग्राहकों को उन्नत बैंकिंग अनुभव लाने के लिए नई डिजिटल वित्तीय सेवाओं का एक पोर्टफोलियो तैयार करेगा। कुछ हम लोग महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं। एक्सिस बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई? 1993। एक्सिस बैंक के एमडी और सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार ने एलआईसी अध्यक्ष की सेवानिवृत्त आयु कितने वर्ष तक बढ़ाई है? तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है 63, सेकंड है 65, थर्ड है 62 और इसमें से कोई नहीं। जो राइट आंसर है वो है 62। हम लोग कुछ और देखते हैं फैक्ट।
सरकार ने भारतीय जीवन बीमा स्टाफ विनय विनिमय 1960 संशोधन करके आईपीओ के लिए बाध्य एलआईसी के अध्यक्ष एम आर कुमार की सेवानिवृत्त आयु 62 कर दी है, बढ़ा दी है। 30 जून 2021 की एक सरकारी अधिसूचना के अनुसार नियमों में एक किए गए परिवर्तनों को भारतीय जीवन बीमा निगम स्टाफ संशोधन नियम 2021 कहा जाएगा। अब इस संशोधन को जिसमें एज बढ़ाई गई है 62 कर दी है, उसे अब क्या बोला जाएगा? भारतीय जीवन बीमा निगम संशोधन नियम 2021। कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं। एलआईसी का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में है। एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? 1 सितंबर 1956 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा बैंक दूसरा सबसे मूल्यवान सार्वजनिक ऋणदाता बैंक है बना? तो फर्स्ट ऑप्शन है इलाहाबाद, सेकंड है एसबीआई बैंक और थर्ड है इसमें इंडियन ओवरसीज बैंक और लास्ट है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर होगा इंडियन ओवरसीज बैंक। अब हम लोग कुछ फैक्ट देख लेते हैं। इंडियन ओवरसीज बैंक 50,000 करोड़ रुपए से अधिक के बाजार पूंजीकरण के साथ दूसरा सबसे मूल्यवान सूचीबद्ध सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन गया है। मुख्य बिंदु देख लेते हैं। इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना कब हुई थी? 10 फरवरी 1937 में। कहाँ पे हुई थी? चेन्नई में हुई थी। इंडियन ओवरसीज बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? चेन्नई में है। इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना कब हुई थी? संस्थापक कौन है? M C T M Chidambaram Chettiar. ठीक है। इंडियन ओवरसीज बैंक के सीईओ कौन है? पार्थ प्रतिम सेन गुप्त। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। भारतीय मूल की तीसरी महिला जो अंतरिक्ष में उड़ान भरने जा रही है। फर्स्ट ऑप्शन है शिरीषा बांदला, सेकंड है सुनीता विलियम्स, थर्ड है कल्पना चावला और लास्ट हमारा इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा शिरीषा बांदला। अब हम लोग कुछ फैक्ट देख लेते हैं। भारतीय मूल की महिला शिरीषा बांदला वर्जिन गैलेक्टिक के बीएसएस यूनिटी में अंतरिक्ष के एज की यात्रा करेंगी, जो 11 जुलाई को न्यू मैक्सिको से उड़ान भरने वाली है। और यह महत्वपूर्ण है कि वह कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की तीसरी महिला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वाशिंगटन डीसी में वर्जिन गैलेक्टिक में सरकारी मामलों के उपाध्यक्ष बांदला अपने बॉस और समूह के संस्थापक अरबपति रिचर्ड ब्रैंसन और चार अन्य लोगों के साथ कंपनी के अंतरिक्ष यान में यात्रा करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जम्मू कश्मीर में हाल ही में कौन सी 149 साल एक सौ उनचास साल पुरानी परंपरा खत्म हुई है? सेहत हिंद, दूसरा है दरबार सम्मान, तीसरा है दरबार मूव परंपरा और लास्ट है इसमें से कोई नहीं। तो जो इसका राइट आंसर होगा दरबार मूव परंपरा। अब कुछ हम लोग फैक्ट देख लेते हैं। एलजी मनोज सिन्हा ने ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर और शीतकालीन राजधानी जम्मू के बीच कार्यालयों के स्थानांतरित करने की एक सौ उनचास साल पुरानी द्विवार्षिक परंपरा को औपचारिक रूप से समाप्त कर दिया है। प्रशासन ने कर्मचारियों को जम्मू और श्रीनगर में तीन सप्ताह में दरबार मूव से संबंधित आवासीय खाली करने का नोटिस दे दिया है। ठीक है, तो इसमें क्या है, दरबार मूव। ठीक है, डोगरा सम्राट महाराज गुलाब सिंह ने 1872 में राजधानी को स्थानांतरित करने की परंपरा शुरू की थी। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा। तो जो ये है वो क्या है हमारा दरबार मूव परंपरा। कौन सा परंपरा? दरबार मूव परंपरा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। किसने सैटेलाइट टीवी कक्षाओं को लागू करने के लिए संसदीय पैनल को मंजूरी दी है? फर्स्ट ऑप्शन है नासा, सेकंड है डीआरडीओ, थर्ड है इसरो और लास्ट है इसमें से कोई नहीं। जो हमारा राइट आंसर होगा, जो हमारा इसमें राइट आंसर है वो है इसरो। ठीक है, अब कुछ हम लोग फैक्ट देख लेते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसको बोलते हैं इसरो ने शिक्षा पर संसदीय स्थानीय अस्थायी समिति को देश में सैटेलाइट टीवी कक्षाओं के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है, ताकि कोविड प्रेरित, ठीक है, लॉकडाउन के कारण सीखने के गैप को खत्म किया जा सके। तो इसरो, अब इसरो के बारे में कुछ देख लेते हैं। इसरो की स्थापना कब हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, 1969। इसके अध्यक्ष कौन है? के सिवन। इसरो का मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु यानी कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय सेना प्रमुख कहाँ करेंगे भारतीय सैनिकों के लिए युद्ध स्मारक का उद्घाटन? फर्स्ट ऑप्शन है फ्रांस, सेकंड है इटली, थर्ड है चीन, फोर्थ है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर है वो है इटली। अब हम लोग देखते हैं फैक्ट। भारतीय सेना प्रमुख general M M Naravane United Kingdom और इटली की आधारित आधिकारिक यात्रा पर जाएंगे। यात्रा का मुख्य आकर्षक क्या रहेगा? इटली के प्रसिद्ध शहर कैसिनो में जनरल नरवणे का भारतीय सेना स्मारक का उद्घाटन करना। तो इसका कुछ इंपॉर्टेंस देखते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मोंटे कैसिनो की लड़ाई में 5000 से अधिक क्या थे भारतीय सैनिक इटली को फांसीवादी ता, ताकतों के बचाने के लिए लड़ते हुए अपने प्राणों की आहुति दे दी थी। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। नॉर्वे के किस व्यक्ति ने पुरुषों की 400 मीटर बाधा दौड़ को का विश्व रिकॉर्ड बनाया 400 मीटर का? तो फर्स्ट ऑप्शन है बोल्ट, सेकंड है कार्स्टन वारहोम्स, थर्ड है हैमिल्टन, लास्ट है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर होगा कार्स्टन वारहोम्स। अब कुछ फैक्ट देखते हैं। नॉर्वे के 25 इयर्स एथलीट कार्स्टन वारहोम्स ने विस्लेट खेलों के दौरान 400 मीटर बाधा दौड़ में लंबे समय से चल रहे विश्व रिकॉर्ड को तोड़ा। ठीक है, इससे पहले यह रिकॉर्ड 29 इयर्स तक अमेरिकी हर्डलर केविन यंग के नाम था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फार्मूला वन का ऑस्ट्रेलियन ग्रांड प्रिक्स 2021 किसने जीता? फर्स्ट ऑप्शन है मैक्स वेस्टॉर्पेन, ठीक है, मैक्स वेस्टॉर्पेन। सेकंड ऑप्शन है वेल्टेरा वोल्टास, थर्ड ऑप्शन है लुई हैमिल्टन और फोर्थ ऑप्शन है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर है ये है मैक्स वेस्टोर्पेन। ठीक है, थोड़ा डिफिकल्ट है नेम इनका, तो मैक्स वेस्टॉर्पेन। ठीक है, रेड बुल के मैक्स वेस्ट वेस्टॉर्पेन ने रेड बुल रिंग में ऑस्ट्रेलियन ग्रांड प्रिक्स जीता, जो 2021 formula one world championship season की नौवीं रेस है। ठीक है, वेस्टार्पेन ने मर्सिडीज एएमजी के वाल्टेरी बोटास और मैकलारेन के लैंडो नॉरियन से आगे दौड़ में जीता इन्होंने। ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग देख लेते हैं सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली महिला भारतीय खिलाड़ी कौन बनी? फर्स्ट ऑप्शन है मिताली राज, सेकंड है सफाली वर्मा, थर्ड है हरप्रीत हरमीत कौर, फोर्थ है इसमें से कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर क्या है? मिताली राज। कुछ देखते हैं मिताली राज के बारे में। भारतीय कप्तान मिताली राज इंग्लैंड की पूर्व कप्तान चार्लोटे एडवर्ड्स को पछाड़कर सभी प्रारूपों में महिला क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। ठीक है, राज को दशक की आईसीसी की ओडीआई टीम में नामित किया गया था, जो खेल में उनकी निरंतरता के एक उपयुक्त सम्मान था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा?
फर्स्ट ऑप्शन है लखनऊ, सेकंड है वडोदरा, थर्ड है दिल्ली, फोर्थ है जयपुर। तो हमारा जो राइट आंसर है वो है जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट इसमें देखते हैं, इसमें सरदार पटेल स्टेडियम, कुछ फैक्ट भी देख लेते हैं। सरदार पटेल स्टेडियम अहमदाबाद जो है ये क्या है? ये विश्व का सबसे, दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है। और ये जो जयपुर का बनेगा ये दुनिया का तीसरा और देश का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बनेगा, ठीक है। ये आप लोग फैक्ट याद रखें। Thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि मैं इसी तरीके से आपके लिए वीडियोस लेकर आता रहूँ।